हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन कक्षा पाँच सप्ताह इक्कीस की वर्कशीट पार्ट तेरह बसेरा ऊंचाई पर। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनिए। इनमें से कौन सी जगह ठंडा रेगिस्तान है? तो बच्चों लद्दाख है हमारा ठंडा रेगिस्तान। इनमें से मैदानी क्षेत्र कौन सा है? तो बच्चों इनमें से दिल्ली हमारा मैदानी क्षेत्र है। इनमें से पहाड़ी क्षेत्र कौन सा है? तो बच्चों इनमें से हमारा कश्मीरी, कश्मीर हमारा पहाड़ी क्षेत्र है। त्रिकोणनुमा टेंट को हम क्या कहते हैं? तो बच्चों त्रिकोणनुमा टेंट जो होता है उसे हम रेबो कहते हैं। अगला है प्रश्न दो, निम्नलिखित कथनों में सही पर सही व गलत पर गलत का निशान लगाइए। चांगथांग इलाके का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से कम होता है, तो ये बच्चों बिल्कुल सही है। श्रीनगर एक मैदानी क्षेत्र है, तो बच्चों ये गलत है। याक लद्दाख क्षेत्र में पाया जाने वाला एक जानवर है, तो बच्चों ये भी बिल्कुल सही है। लह शेर में घर बनाने के लिए पत्थर, लकड़ी और चूने का प्रयोग होता है, बच्चों ये वाक्य भी बिल्कुल सही है। अगला है उचित शब्द का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थान भरिए। चांगपा लोग होते हैं जो घुमंतु होते हैं, ठीक है, जो एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते हैं। खास तरह की बकरियों के बाल से ऊन बनाई जाती है, तो बच्चों कौन सी ऊन बनाई जाती है? तो बच्चों यहाँ लिखेंगे पश्मीना ऊन। अगला है बच्चों झील के पानी पर तैरते घरों को हम क्या कहते हैं? तो बच्चों उनको हम बोलते हैं हाउस बोट। हाउस बोट हम उसे कहते हैं। मुंबई से दिल्ली तक की दूरी कितनी है बच्चों? तो यह है चौदह सौ किलोमीटर, ठीक है। अगला है बच्चों निम्नलिखित में से जानवरों से प्राप्त होने वाली वस्तुओं पर गोला लगाइए। तो बच्चों जानवरों से हमें क्या-क्या मिलता है? प्लास्टिक, कागज़, चमड़ा, ऊन, लकड़ी, अंडे, पश्मीना, ईंट, दूध, मांस, घास और इग्लू। तो देखिए बच्चों जो जो हमें जानवरों से मिलता है उन पे हमने गोला लगाया। अगला है बच्चों नीचे दिए गए चित्रों को ध्यानपूर्वक देखिए तथा दोनों क्षेत्रों के घरों में अंतर लिखिए। तो देखिए बच्चों यहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र के घर हैं और ये मैदानी क्षेत्र के घर हैं। तो देखिए बच्चों इनमें आपको क्या-क्या जो है अंतर देखने को मिला आपको यहाँ लिखना है। तो देखिए बच्चों पहला पहाड़ी क्षेत्र में पत्थर, लकड़ी, घास, फूस, चूना आदि से बने होते हैं यहाँ के घर, ठीक है। और बच्चों जो मैदानी क्षेत्र होते हैं वहाँ पे सीमेंट, ईंट, कांच, स्टील, लोहा आदि से घर बने होते हैं, ठीक है बच्चों। दूसरा है बच्चों, यहाँ की जो छत होती है बच्चों पहाड़ी क्षेत्र में वो ढलान वाली होती है, ठीक है। छत ढलान वाली होती है और मैदानी में छत जो है समतल होती है। अगला है बच्चों, फर्श लकड़ी से बना होता है। कहाँ पे बच्चों? पहाड़ी क्षेत्र में। और हमारे मैदानी क्षेत्र में फर्श पत्थर या सीमेंट का बना होता है। फर्श सीमेंट या पत्थर का बना होता है। इस तरह से बच्चों आप सभी को इनके अंतर यहाँ लिखने हैं। अगला है बच्चों जीवन कौशल संतुलित आहार, शरीर सौष्ठव मजबूती देने वाले भोजन। संतुलित आहार में दूसरे प्रकार का भोजन है शरीर सौष्ठव भोजन। तो बच्चों इससे पहले हमने ऊर्जा देने वाले भोजन के बारे में पढ़ा था। शरीर सौष्ठव भोजन हमें अच्छी तरह से बढ़ने और हमारी मांसपेशियों के निर्माण में मदद करता है। ये प्रोटीन से भरपूर खाद्य पदार्थ है जैसे दूध, सोयाबीन, अंडे, बीन्स, दालें, मेवे आदि। छात्र छात्राओं के लिए दिशा निर्देश, अपने घर पर उपलब्ध पाँच शरीर सौष्ठव मजबूती देने वाले खाद्य पदार्थों की सूची बनाइए। तो बच्चों देखिए आपके घर में कौन-कौन से ऐसे खाद्य पदार्थ हैं, तो यहाँ लिखेंगे दूध, अंडे, बीन्स, दालें और मेवे। अगला है बच्चों कोई एक बिना गैस के व्यंजन बनाएं। व्यंजन की सभी सामग्री स्वस्थ होनी चाहिए। आप अपने बड़ों की मदद ले सकते हैं, इसकी तस्वीर ले और अपने शिक्षा के साथ साझा करें। तो बच्चों, एक आपको बिना गैस का आपको एक व्यंजन बनाना है और उसकी फ़ोटो लेके अपने शिक्षक के साथ साझा करनी है। अगला है बच्चों प्रश्न तीन, भूमिका निभाने की गतिविधि अपने आप को एक शरीर सौष्ठव मजबूती देने वाला भोजन माने, अपना महत्व बताते हुए एक मिनट का वीडियो बनाएं। जैसे बच्चों मैंने अपने आप को यहाँ पे एक अंडा माना है तो यहाँ मैं लिखूँगी मैं एक अंडा हूँ, मैं सबको ताकत प्रदान करता हूँ, मैं शरीर को स्वस्थ व मजबूत रखने में मदद करता हूँ। ठीक है बच्चों, इसका वीडियो बनाकर अपने शिक्षक के साथ साझा करें। अगला है बच्चों, अब संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। अपने जहाज के आने की प्रतीक्षा ना करें, स्वयं तैरकर उसके पास जाएं, गैरी वुड ने ये कहा है। खाना पीना, दादी दादाजी की पसंद का खाना खाना है, परिवार के साथ समय, बोलने में कठिन शब्द, टंग ट्विस्टर, इसे पांच बार जल्दी जल्दी लगातार बोलकर देखें। खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह। दिन की गतिविधि, अपनी पुस्तकों और कॉपियों को कॉपियों पर जिल्द चढ़ाना। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में बच्चों आप मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।